गाउं जम्राओं में धर्मेंदर का परिवार गमगीन माहूल में बैठा हुआ है क्योंकि दो दिन पे लेके ऐसा हादसा घटा जिसकी हम शब्दों में बया नहीं कर सकते आज उनके घर का लाल उनको छोड़ कर जा चुका है कारण है जो बिजली के खंबे लग रहे थे उसमें ठेकेदार द्वारब बरतिला परवाही को लेकर हम जानकारी करेंगे क्या हुआ था उस दिन जब धर्मेंदर अपने खेट पर जा रहा था पत्नी काजल पिलाब कर रहे इंतजार कर रही थी पती का आने का लेकिन पता नहीं था कि ऐसी ख़बर आएगी ये वो फल ये वो हाथ से हैं जिनकी भरपाई तो नहीं कर से लेकिन भगवान से ये जरूर कह सकते हैं कि इनकी दुख की जो भरपाई है वो जल्डो पत्नी काजल जो की मात्र अभी एक वर्ष ही हुआ है शादी को लगभग उ सब ठंडस बांध रहे हैं का परिवार के लोग पत्नी का हुआ ह MAX हुआ मैं आजिम बेगा अपने चैनल में सभी दर्शों को स्वागत करता हूँ आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल बिग नीउस से भी मेरे साथ मिरंतर बने रहे हैं क्योंकि मैं गाउं जम्राओं में मौझूद हूँ जहां गर में मौझूद हूँ जहां एक ऐसा हाथसा घट इसी परिवार से तालुक लगता और जैसे रोज़ाना जाया करता था वो खेतों पर पानी लगाने अपने खेत पर जा रहा था लेकिन जो विद्धुत्पोल का काम चल रहा है ठेकेदार दुआ रहा है उसमें जो खंबा लगाया गया था वो शायद लगनी पाया था क्या क चले मेरे साथ मेरे साथ धर्मेंदर के पिता जी है क्या नाम लिखनें बाउजी आप शामलाल जी क्या हुआ था उस दिन अब याज के भी आ आया है जी वो को लेगे वो नहीं सो ठाक है वाजी है खमा लगा रहे हैं लोग ठेकदार तो मैं बिजली पानी लगाने गए है कि भी को बिद्धित को नुक्सान ना हमारो न तुमारो तो मैं भी मुंही खड़ो भाई ऑगे दो रहे हैं और भी भी खड़ो तो ला पर क्यार्थ तो उस्तो खमा बिलिदा है था द्रमेंदर को अंसे नम्बर के शाहां डीए लाव जोगा था जोगतार जोगता शब से छोटा सबसे चोटे घर परिवार में खंब उनको पर गिर गया उनके उपर गिरा पानी लगा रहे तो पानी करका हम केट में वो पानी करके हम वो कर आगे जिम्मा लगाने अच्छ इए फूवन का उसी की तरफ घर गिर गया जिदर जो जैब ही खतंब हो गेते के बाद खत्वूं शामडाल जी बता रहा है कि कुछ सांस बाकी था हम चिकस्था लेके गए थे हॉस्पिटल लेके गए थे लेकिन उसने वहीं अंतिम सांस ले लिए शामडाल बता है कि बार-बार हम ठेकेदार से कह रहे थे कि पॉल वो ठीक तरीके से गारना ये लगाना ल का जो लाल था इस परिवार का जो दीपक था वो आज बुझ गया कारण उस ठेकेदार की लापारवाही और उस ठेकेदार की मन-मर्जी बड़े भाई हैं क्या हुआ था उस दिन आप भी साथ थे शाया मैं साथ नहीं था पिताजी साथ से अतारे धरमेंदर की शादी अभी जल्दी भरवरी में हुई थी और धरमेंदर की पतनी पंदर में महीना होगा व्याग एक साल के लगबग हो जिस पतनी ने अपनी आखो होगे क्योंकि धरमेंदर अप छोड़ के जा चुका है परिशान है परिवार मांग करता है नियाई की मांग करता है उस कानुन से क्या चाहते हैं अभी ठेकदार की सुनवाई कुछ नहीं हो रही है कानुन से मांग करते हैं कि आप नियाई मिले आपको कारवाई भी हो कारव मेरे साथ धर्मेंदर की भावी हैं, बड़ी भावी हैं, क्या नाम है आपको भावी जी, लेकिन जब आपको पता लगी होगी, मैं तो पता लगी हैं, बड़ी भावी बता रही हैं, जैसे रोजा ना जाया करते थे, ऐसे ही उस दिन भी शाम को धर्मेंदर पानी लगाने केद पर गए थे, लेकिन ऐसा पता नहीं था, कि वो वापस नहीं आई, परिवार उनका इंतजार कर रहा था, खुशी का माहूल था, लेकिन जब पता लगी परिवार में गम का माहूल था, सब रोना बिलखने की चीक पुकार में धर बदल गया, पल भर में ये सब कुछ हो गया, बता रहे हैं कि धर्मेंदर की पदनी प्रेग्नेंट थी, अभी उस बच्चे ने अपने परिपापा को भी नहीं देखा, अपने उस पिता को भी नहीं देखा, और वो उनको छोड़ कर चला जया, क्या बीत रही होगी इस परिवार पर, हम चाहते हैं कानून और प्रशासन से, जो कि ये मांग कर रहा है पुरा परिवार, उस ठेकेदार पर जरूर कारवाई, अविश्य कारवाई होनी चाहिए, जो उसने हड़ धर्में और मनमर्जी द मैं उस जगे मौजूद हूँ, जम्राओं में जहां धर्मेंदर के साथ एक खास सा हुआ था, ये पोल है आप दिखा पा रहे हो, ये पोल था उसके बरावर में ये पोल और गड़ रहा था, जो कि धर्मेंदर के उर पर आकर गिरा, बार-बार ठेकेदार से लोग के रहे थ आप जो जो सही तरीके सा इसको गार रहे है क्योंकि रास्ते का मामला है लेकिन वो हड़धरी और मर्जी चला रहा था जिसके कारान ये खास सागटा था, पिताजी मौजूद थे उस समय भी जब से ये हास सागटा था, क्या बाउजी आप मौजूद थे जब ये खंब ये बता रहे हैं कि हम यहां मौजूद थे जब वो खंबा गार रहा था, हम देख रहे थे, लेकिन पल भर में पताना कैसे आँख जपकी या क्या हुआ कि आचानक वो जो खंबा पूल से एकदम कूपके गिरा, वो धर्मेंदर के उपर गिर पड़ा, इतनी तेज़ों रफ पतार से गिरागे धर्मेंदर में कुछ ही सांसे बाकित थी, लेकिन होस्पिटर पहुंचते पहुंचते शायद उसकी जीवन सीनुला समाफ्त हो गई थी, बाओ जी क्या मांग करना चाहते हैं आप सासन पर सासन से, बार-बार हम आप से एकी बात कुछा है, क्या कारवाई चाहिए आपको तुम चाहो सबसाद मेरे घर्म बहिया बन में क्या मांग ओ और मेरे लाल तो चला जगए हो पिता जी भावुख हो चुके हैं वाकरी उन्हों ने अपना एक ऐसा दीपक खोया है जो पूरे घर में रोशनी दिया करता था और छोटा था घर में लाडला था सब उसे प्यार किया करते थे लेकिन आज एक ऐसी घटना घटी दो दिन पूर्व कि शायद धर्मेंदर जो की पूरे परिवार को छोड़ के जा सुका है वाँ जा चुका है जहांसे कभी वापस लोटकर नहीं आ रहे है यह बहन है जो सुनकर आई हैं और खिलाप कर रही है वाकिए उपल है चोटा था सबसे लाडला था सब में प्यार किया करते थे लेकिन आज धर्मेंदर वापिस यह कहना है और यह हमारा भी कहना उन कार्टों के लोगों से वाकिए उस ठेकेदार के खिलाब कारवाई ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि वह पकारे होके बार-बार उससे कह पा रहे वालने की कोशिश कर रहा था वो गिर गया चैन पक्री से टूट गया भरमेंदर आपका सब वो रहे हैं बिलाब कर रहे हैं वाकिरी इस पल कि हम भरपाई तो नहीं कर सकते लेगे इनको घम दिये हैं वो जल्दी से खुश्यों में तबदील भी करें चले मेरे साथ कर रहे हैं झालने कर रहे हैं जगर